नमस्कार दोस्तों, आप सभी का पुनः स्वागत है KISHOR ASTROLOGY के इस मंच में। आज मैं अपनी पूर्व पोस्ट जो कि शुक्र ग्रह से संबंधित थी उसके कुछ अन्य उदाहरण आपको बताऊंगा और कुछ लोगों के फोन कॉल्स आए हैं जिन्हें कुछ विषय का संशय रहा है, तो उन सब की जानकारी भी हम इस पोस्ट में देने का प्रयास करेंगे। और वो पोस्ट जो हमारी थी उसमें मैंने बताया था कि शुक्र जिस भाव से 12वें भाव में होता है उस भाव को वृद्धि कर देता है, या जिस भाव से शुक्र 12वें पड़ता है उस भाव की वृद्धि कर देता है। कतिपय कुछ विद्वानों ने यह भी कहा कि शुक्र जहां होता है वहां से दूसरे भाव की वृद्धि करता है। तो देखिए अपना अपना इंटरप्रिटेशन हो सकता है, क्योंकि मेरा ऐसा मानना था कि काल पुरुष की कुंडली में शुक्र 12वें घर का में उच्च का होता है, यानी लगन से जब वो 12वें जाते हैं तो वो उच्च के माने जाते हैं, तो वो लगन को बल प्रदान कर देते हैं। मैंने इस थ्योरी पे काम किया था और इसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा था कि शुक्र जब जिस भाव से 12वें होगा उस भाव को बढ़ा देगा तथा उस भाव में स्थित ग्रह को भी बढ़ा के फल प्रदान कर देगा। कुछ एग्जांपल्स मैंने दिए थे, यदि आप लोगों ने अब तक नहीं देखा है वो पोस्ट तो देख लीजिएगा। आज मैं उसकी सेकंड पोस्ट की जानकारी आपको दे रहा हूं या उसका दूसरा भाग आपको दे रहा हूं। कुछ एग्जाम्पल्स भी मैंने लिए हैं, लेकिन आज मैं आपको सिर्फ वो एग्जाम्पल्स बताऊंगा, उनको कुंडलीवास नहीं दिखाऊंगा क्योंकि कुंडली मैं पिछली बार दिखा चुका हूं। तो चलते हैं उस पोस्ट की ओर। यहाँ हम विशेष तौर से जो बात कर रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि शुक्र जिस भाव और ग्रह से 12वें स्थान में स्थित होता है उस भाव एवं ग्रह की विशेष वृद्धि कर कर उस भाव और उस ग्रह को विशेष प्रबल बल प्रदान करता है और वृद्धि करके भाग्यशाली बना देता है, और उससे संबंधित चीजें जातक विशेष को जीवन में प्राप्त होती हैं और जातक विशेष बहुत ज्यादा तरक्की करते हैं। कुछ विद्वान ज्योतिषी जो शुक्र को जिस भाव में होता है उससे अगले भाव की वृद्धि की बात करते हैं, तो मैंने आपको बता दिया कि रीजन मेरा सोचने का तरीका यह था कि शुक्र काल पुरुष की कुंडली में 12वें होता है और वो लगन को बल प्रदान करता है, तो मैंने इसी थ्योरी को आगे बढ़ाने की कोशिश की है। हालांकि शुक्र के दूसरे भाव से भी आप इसको समझ सकते हैं, अपना अपना इंटरप्रिटेशन इसमें हो सकता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि कुछ जो उदाहरण थे मैंने पिछली पोस्ट में दिए थे, इस बार मैं आपको और भी ज्यादा उदाहरण देने की कोशिश करूंगा। हालांकि मैं आपको उसमें कुंडली तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन मैं आपको वर्बली बताऊंगा और आप लोग खुद उन कुंडली का चयन करके देख सकते हैं। यहाँ एक बात देखिएगा, यदि हम इस सिद्धांत की अगर बात करेंगे तो शुक्र जब पांचवें भाव में, सातवें भाव में और ग्यारहवें भाव में होगा तो ये अशुभ फल अधिक प्रदान कर देगा। क्यों? क्योंकि ऐसे में ये छठे भाव, आठवें भाव और बारहवें भाव के बारहवें चले जाएंगे इस समय इस स्थिति में। और जैसा मैंने मेरा ये सिद्धांत बता रहा है कि शुक्र जिस भाव से बारहवें होगा उस भाव की वृद्धि कर देगा। तो यदि अगर मान लीजिए ये आपके पांचवें भाव में है तो छठे भाव की वृद्धि कर देगा क्योंकि छठे से बारहवां है। और यदि ये मान के चले कि आठवें में है तो ऐसे में ये जो है नवें भाव की वृद्धि करेगा और बारहवें भाव में अगर जाएगा तो जैसे हमने कहा कि लगन की वृद्धि ये करेगा। तो इस तरह से आपको सोचना पड़ेगा और यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा कि ऐसा नहीं है कि हम सारे ही पक्ष में प्लस बता रहे हैं, क्योंकि कुछ जो त्रिक भाव माने गए हैं उनसे जब ये बारहवें जाएगा तो अपोजिट भी रिएक्शन देगा, यानी नुकसान भी दिखाएगा। तो अब इसी सिद्धांत को अगर हम देखें तो ऐसे में शुक्र यदि छठे, आठवें, बारहवें में है तो सातवें, नवें और लगन भाव की वृद्धि कर देगा। लेकिन अगर ये इनके उल्टे पीछे चला जाता है तो इन भावों का नाश भी करेगा। तो ये भी देखिएगा, क्योंकि मैंने उदाहरण में ये सब भी ये देखी और मैं अनुभव के आधार पर आपको कुछ बताता हूँ। और जैसा मैं बार बार कहता हूँ कि हम कोई भी उदाहरण के बिना काम नहीं करते हैं, क्योंकि रटी रटाई किताबी सिद्धांति वाली बातें मुझे करना पसंद नहीं है, क्योंकि हम प्रैक्टिकल ज्योतिष अप्लाई करते हैं। तो बात करते हैं पहला एग्जाम्पल जो इस कड़ी में मैं ले रहा हूँ, हालांकि पिछले पोस्ट में भी आपको एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। तो पहला एग्जाम्पल है स्वामी प्रभुपाद जी का। आप सब जानते हैं इस्कॉन टेम्पल के जो रचयिता रहे हैं, या इस्कॉन जो एक धर्म इन्होंने चलाया उसके रचयिता रहे हैं। मकर लगन की इनकी पत्रिका है और इनकी पत्रिका में शुक्र नीच राशि का होकर नवे भाव में बुध के साथ स्थित है और दसम भाव में स्थित शनि से बारहवें भाव में शनि लग्नेश होकर उच्च के होकर तुला राशि के बैठ गए हैं दसम भाव में। अब स्वामी प्रभुपाद जी की पत्रिका में अगर देखें तो लग्नेश शनि का उच्च होकर बैठना दसवें घर में है तथा शुक्र का बुध के साथ नवे घर में बैठना ये जो है कर्म धर्माधिपति योग बनाता है। और इन्होंने एक जबरदस्त एक इस्कॉन टेम्पल या इंस्टॉल इंस्टीट्यूट की स्थापना करी और पूरी दुनिया में छा गए। पूरा विश्व आज भी श्री कृष्ण की भक्ति के लिए इनको जानता है। तो पहला एग्जाम्पल आप देखिए सटीकता से लगता नजर आया। दूसरा एग्जाम्पल है स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी का। इनकी वृषभ लगन की पत्रिका है और शुक्र लग्नेश होकर, उनकी वृषभ लगन है तो लग्नेश बनेंगे, चौथे भाव में स्थित है जो कि पंचम भाव से बारहवें भाव में है तथा इस पंचम भाव में सूर्य और बुध स्थित है और पंचम भाव के कारकत्व में जबरदस्त वृद्धि इससे हुई है। और आप इसको देखिए कि उन्हें एक विश्व प्रसिद्ध कलाकार बनाया। हम सब जानते हैं लता मंगेशकर के नाम विश्व रिकॉर्ड है सबसे ज्यादा फिल्मी गाने गाने का। इसके अलावा यहाँ बुध जो है उनके दूसरे भाव का यानी वाणी भाव का भी मालिक बना है। उच्च का होकर पंचम में बैठा था तो उनकी आवाज जबरदस्त पूरी दुनिया में रही है। चतुर्थेश सूर्य के साथ होने के कारण उनको जबरदस्त तरीके से संपत्ति का मालिक भी इसने बनाया। तो इस प्रकार देखें कि शुक्र ने पंचम भाव से द्वादश होने पर पंचम भाव को बहुत बली बनाकर महान सफलता उनको प्रदान करी। आगे चलते हैं, प्रथम प्रधानमंत्री रहे हैं जवाहरलाल नेहरू, उनकी कर्क लगन की पत्रिका आप सब देखिएगा। और यहाँ मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मैं कुंडली स्वयं इसलिए नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि ये सब कुंडलियां आप सब जानते हैं, आप देखिएगा कि ये किस तरह से मैंने इसको इंटरप्रेट करने की कोशिश की है। तो जवाहरलाल नेहरू जी की पत्रिका कर्क लगन की है और शुक्र चौथे भाव में है, जिससे पंचम भाव से द्वादश होकर पंचम भाव और उसमें स्थित सूर्य को बलि बना दिया। हम सभी जानते हैं कि इनकी संतान इंदिरा गांधी जो रही हैं विश्व प्रसिद्ध राजनीतिक और हमारे देश की प्रधानमंत्री रही हैं। सूर्य के धनेश होने से नेहरू जी कितने धनवान थे ये सब जानते ही हैं। एक और उदाहरण हमारे पास है नरसिम्हा राव जी का, उनकी पत्रिका कन्या लगन की है। उसमें अगर आप देखते हैं तो शुक्र नौमेश होकर अष्टम भाव में स्थित है, जिसने नौवें भाव से द्वादश होने पर नवे भाव को बहुत बली बनाया। हालांकि इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि कन्या लगन में ये नौमेश बनेंगे। अब शुक्र का अपने से बारहवें चले जाना भाग्य का वय बताता है, लेकिन ये भारत के प्रधानमंत्री बने और हम सब जानते हैं कि प्रथम दृष्टिया शुक्र जो है अपने से द्वादश होगा तो भाग्य का नाश करेगा, जिसने इनको ये किया कि ये दत्तक पुत्र भले ही रहे क्योंकि नौवें होकर वो अष्टम में चला गया था, हालांकि भाग्य इनका प्रबल रहा और ये जो है नरसिम्हा राव जैसी शख्सियत बने और आगे चल के इन्होंने देश में प्रधानमंत्री का भी दायित्व निभाया है।
एक और उदाहरण हमारे पास आता है, हालांकि मैंने इस पर बहुत सारा काम किया था, लेकिन कुछ उदाहरण मैं बड़े लोगों के आप लोगों को इसके लिए दे रहा हूं ताकि जो हमारे कुछ ज्योतिषी मित्र हैं कि उन्होंने कहा जी आपने बहुत कम उदाहरण दिए हैं, तो मैं उसके अकॉर्डिंग आपको अन्य उदाहरण दे रहा हूं। संशय अगर है आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के दे दीजिएगा, मैं आपको जवाब दे दूंगा। जैसा कि मैं बार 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 कह रहा हूं कि यहां हम बात कर रहे हैं शुक्र जिस भाव से बारहवें होगा या जिस लगन से या जिस ग्रह से बारहवें होगा, उस भाव के कारकत्व उस ग्रह के कारकत्व को कई गुना बढ़ा देगा। जैसे कि मैं एग्जांपल्स में आपको बता रहा हूं, तो बिल्कुल भी यहाँ पर कंफ्यूजन में मत आइएगा कि हम शुक्र से दूसरे भाव की बात करें। हम ये कहना चाह रहे हैं कि शुक्र जिस भी भाव में है, उस वो जिस भाव से बारहवें है उस भाव के कारकत्व बढ़ा देगा। कतिपय आप उसको दूसरे तरीके से देखते हैं कि शुक्र जहां है वहां से दूसरे भाव को बढ़ा देगा, लेकिन वो थ्योरी मैंने इसलिए अप्लाई नहीं करी कि शुक्र काल पुरुष में बारहवें घर में अपनी सबसे अच्छी उच्चता प्रदान कर लेते हैं, तो इसलिए मैंने इसको लिया है। आगे एग्जांपल्स के तौर पे आपको बताता हूं, अभिनेत्री नरगिस दत्त की वृषभ लग्न की पत्रिका है। शुक्र लग्नेश होकर द्वादश भाव में है, जिसने लगन में स्थित सूर्य, बुध और बृहस्पति को बलि बनाया है। हम सब जानते हैं नरगिस दत्त बहुत ही गजब की अभिनेत्री रही हैं, बहुत ही सुंदर अभिनेत्री रही हैं। इनके शुक्र ने द्वादश भाव में होकर इनको गजब की सुंदरता प्रदान करी है, जबकि लग्नेश का बारहवें भाव में जाना, व्यय भाव में जाना अच्छा कदापि नहीं माना जाता। लेकिन यहाँ पर देखिए शुक्र ने द्वादश भाव में होकर लगन को बहुत ज्यादा बलि बनाया है। एक और उदाहरण आता है गायिका मैडोना का, जो कि सिंह लगन की है। इनकी पत्रिका में शुक्र बारहवें भाव में लग्नेश सूर्य संग स्थित है, जिसने लगन तथा लगन में स्थित चंद्र बुध को मजबूती प्रदान करी। हम सभी जानते हैं मैडोना गजब की सुंदरता लिए हुए बेहतरीन आवाज की मालिक भी रही हैं। पूरा विश्व एक पल इनके जो है आकर्षण से बंधा रहा, पूरी दुनिया इनको बेहतरीन संगीतज्ञ के रूप में जानती ही है, आप सब जानते हैं। हालांकि इन्होंने कुछ फिल्मों में भी काम किया है, लेकिन अभिनय की दृष्टि से मैं कहूंगा संगीत में इनका ज्यादा नाम रहा है। एक और एग्जाम्पल हमारे पास हमारे यहीं की ही अभिनेत्री ऐश्वर्या राय जी का आता है। इनकी कन्या लग्न की पत्रिका में शुक्र दूसरे और नब्बे भाव का स्वामी होके चौथे भाव में चंद्रमा और राहु के साथ स्थित है, जिससे उनका पंचम भाव और उसमें स्थित बृहस्पति जो कि सप्तमेश है बली हो गया है, जिस कारण उन्होंने मनोरंजन या मॉडलिंग जगत में या फिल्म इंडस्ट्री में काफी झंडे गाड़े। साथ ही साथ उच्च घराने से संबंधित पति भी इनको मिला है, क्योंकि बृहस्पति यहाँ सप्तमेश होकर आ गए थे। रामकृष्ण डालमिया एक और उदाहरण हमारे पास है। इनकी मिथुन लगन की पत्रिका देखें तो शुक्र, बुध एवं सूर्य दसवें भाव में अपनी उच्च राशि में स्थित है, जिसने एकादश भाव में स्थित बृहस्पति और राहु को कई गुना बलि बनाया। हम सब जानते हैं एक समय में ये विश्व के काफी बेहतरीन प्रसिद्ध उद्योगपतियों में इनकी गिनती होती थी और भारतवर्ष में तो इनको सब जानते ही रहे हैं। एक और उदाहरण अंतिम देने की कोशिश कर रहा हूं। अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन रूजवेल्ट की सिंह लगन की पत्रिका में शुक्र छठे भाव में सूर्य के साथ स्थित है, जिसने सप्तम भाव में स्थित बुध को और सप्तम भाव को बलि बनाया। हम सभी जानते हैं फ्रैंकलिन रूजवेल्ट की जो पत्नी थी वो एक जबरदस्त प्रतिभावान प्रभावशाली व्यक्तित्व की मलिका रही हैं और काफी धनवान रही हैं और ऐश्वर्यवान रही हैं, और इनका काफी नाम पूरे दुनिया में रहा है कि भाई इनकी पत्नी बड़ी गजब की सुंदर थी। तो कुल मिला के मैंने आपको करीब करीब छह उदाहरण पिछली बार बताए और करीब आठ नौ उदाहरण इस बार बताए हैं, तो कुल मिला के पंद्रह उदाहरण मैंने आपको बता दिए हैं, जिसमें हालांकि आप सब अन्य ज्योतिषियों में विनती करूंगा वो भी सब अपने अपनी कुंडलियों में आसपास देखें, आपको ये सूत्र सटीकता से काम करता हुआ दिखाई देगा। और जैसा मैं बार बार कहता हूँ, बिना अध्ययन किए या बिना रिसर्च किए मैं कोई भी पोस्ट आप लोगों को जारी नहीं करता हूं। तो आज हमने ये इस विषय को और संशोधित तरीके से आपको समझाया, क्योंकि कुछ विद्वानों को कंफ्यूजन हो रहा था। तो फिर से एक बार बता देता हूँ, शुक्र जिस भाव, जिस राशि या जिस भी ग्रह से बारहवें बैठेगा उस भाव को बढ़ा देगा। तो इस सिद्धांत पे जब काम किया तो काफी कुंडलियां हमें सटीकता से लगती दिखाई दी और मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स तो दे ही दिए हैं और आप लोगों को आशा करता हूँ काफी कुछ सीखने को मिला होगा और मिल रहा होगा। यदि आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये पोस्ट अच्छी लगी है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा तथा अन्य ज्योतिषी मित्रों को शेयर भी कर दीजिएगा। आप सबने मुझे सुना, आप सबका धन्यवाद। नमस्कार।